गुड मॉर्निंग साथियों। मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर पहलू ज़िंदगी में इम्तहान होता है। डरने वालों को कुछ नहीं मिलता है यहाँ पर, और लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। जी हाँ साथियों, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, और मुश्किलों से भागना नहीं है, लड़ना है। और आज आप देखेंगे क्लास सेवन्थ तो हम लोगों ने पहले पढ़ लिया था, उसके बाद सिक्स की पढ़ रहे थे ना मैथ। तो ये नया चैप्टर आज होगा आपका, जिसका नाम है अलजेब्रा। अलजेब्रा आज शुरू करेंगे, यानी कि बीजगणित, और इसमें हम लोग पढ़ेंगे कुछ अलग तरह के सवाल। क्लास को ध्यान से देखना, थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन अगर समझेंगे तो बहुत आसान सवाल होंगे। आ, पहले जैसे क्वेश्चन दिया गया है 11.1 में आपके सामने आ रहा होगा ना, कह रहा कि तीलियों से प्रतिरूप बनाने के लिए आवश्यक तीलियों की संख्या लिखिए। देखो ये हिंदी ना बड़ी कठिन होती है। प्रतिरूप का मतलब होता है पैटर्न। अब आप लोगों के दिमाग में आ गया होगा, पैटर्न लिखने के बाद समझ गए होंगे, लेकिन प्रतिरूप नहीं जानते हैं ना। तो प्रतिरूप को इंग्लिश में पैटर्न कहते हैं। हाँ, पहले पूरा जानकारी समझना मतलब कि देखो अभी तक हम लोगों ने मैथ पढ़ा था, उसमें ये पढ़ा था, यहाँ पर बीच में मैं समझाऊंगा, ध्यान से देखना थोड़ी दूर में। आ, ये पढ़ा था कि अगर तीन का पाँच में गुणा करते हैं तो पंद्रह होता है ना, लेकिन इस बीजगणित में हम ये पढ़ेंगे कि यक्स का यक्स में जब गुणा करते हैं तो यक्स का स्क्वायर होता है। यही अंतर है इसमें, ठीक ना। उसमें हमने पढ़ा था कि पंद्रह में तीन से भाग करते हैं तो पाँच आता है, लेकिन यहाँ हम पढ़ेंगे कि अगर y की घात पाँच में y की घात दो से गुणा करोगे तो y की घात तीन आएगा। ये समझोगे अगर तो बहुत आसान होगा और बड़ा मज़ा आएगा इसमें, ठीक ना। इसलिए आपसे निवेदन होगा कि क्लास को छोड़ के मत जाना, पूरी क्लास देखना। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। ओके, तो देखो पहला क्वेश्चन आपके सामने है। चूंकि हमें बुक के सवाल करने हैं तो हम बुक के अकॉर्डिंग चलेंगे और इसमें आपको समझाने की कोशिश करेंगे। ओके, ठीक ना। चलो, तीलियों से प्रतिरूप यानी कि पैटर्न बनाने के लिए आवश्यक तीलियों की संख्या के लिए नियम लिखिए। नियम लिखने के लिए एक चर का प्रयोग करिए। हाँ, सबसे पहले थोड़ी बेसिक जानकारी और जरूरी है। एक यहाँ पर वर्ड आया है चर। चर का मतलब क्या होता है, कुछ आ रहा ध्यान दिमाग में? देखो यार, चर का मतलब होता है वेरिएबल। क्या होता है? वेरिएबल। वेरिएबल का मतलब होता है वेरी। देखो यहाँ पर एक वर्ड आ रहा है vary, V A R Y. Vary मतलब इंग्लिश का वर्ड है, वी मतलब वैन वाला वी, मतलब बदलना या चेंज होना।
ये जो चर पद होता है साथियों, ये चेंज होता रहता है, इसका मान कोई मान निश्चित नहीं होता, ये अनिश्चित होता है, ये वफादार नहीं होता है। और जो अचर पद होता है वो निश्चित होता है। आ, जैसे यहाँ पर आप इसे ऐसे समझ सकते हो कि जो भी आ, ए से लेकर के जेड तक के लेटर हैं, ए से लेकर के जेड तक के लेटर, वो सभी वेरिएबल कहलाते हैं। कोई भी लेटर आप ले सकते हो वेरिएबल में। कहने का मतलब वेरिएबल की कुल संख्या 26 है। और कांस्टेंट क्या होता है? कांस्टेंट जिसे अचर कहा जाता है, इसे इंग्लिश में कांस्टेंट बोलते हैं। इनकी संख्या अनंत होती है, एक से लेकर के अनंत तक, मतलब कोई भी गिनती आप लिख सकते हो वो क्या होगी, कांस्टेंट होगी। और कांस्टेंट का जो मान है वो निश्चित होता है, लेकिन वेरिएबल का निश्चित नहीं होता है, बदलता रहता है। तो जैसे अगर मैंने लिख दिया नौ वाई, तो इसमें वाई क्या है, ये वेरिएबल है, ये वेरिएबल मीन्स ये क्या है, चर है। और नाइन क्या है, ये अचर है, मतलब कांस्टेंट है। तो y का मान चेंज होता रहता है, लेकिन नाइन का मान नहीं बदलेगा। बात समझ रहे हो ना? Y की जगह पे आप रख सकते हो, एक रख दो, दो रख दो, तीन रख दो, कुछ भी रख दो, आप अलग अलग रख सकते हो सिचुएशन के आधार पर, लेकिन नाइन की जगह पे आप कुछ और नहीं रख सकते हो, वो निश्चित है। तो ये हो गई एक थोड़ी सी बेसिक और जानकारी। अब आगे बढ़ने का थोड़ा सा उम्मीद जग रही है। चलिए आगे क्या है, हाँ कह रहा है कि चर का प्रयोग कीजिए। चलिए कह रहा है कि अगला इसमें का पहला पार्ट, अक्षर टी का टी के रूप में तीलियों से प्रतिरूप। मतलब ये ऐसा कह रहा है यार जैसे माचिस की तीलियों का यहाँ बात हो रही है। तो हम आपको दिखाएंगे एकदम रियल में, ध्यान से देखना। अब देखो ध्यान से देखना, यहाँ पर जो कहा है वही मैं करके दिखाऊंगा। माचिस की तीलियों की बात किया था मैंने, माचिस ले लिया है। अब चलो तीलियों से हम आपको बना के दिखाएंगे जो कह रहा है। क्लास को पूरा देखना, समझ में आने की गारंटी होगी। देखो टी बनाना है ना, तो माचिस की तीलियों से टी कैसे बनेगा, इधर देखो, एक तिल्ली इधर लगाएंगे अगर, और एक तिल्ली कहाँ लगाएंगे, इधर नीचे। अब देखो टी बन जाएगा कि नहीं, सोचो। ये बिना पकड़े तो भाई रुकेगा नहीं। ये देखो, समझ रहे हो कि नहीं, कुछ अटक रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा ना। यानी टी बनाना है तो इस तरह से आप बना सकते हो ना। तो इसमें क्या करना है, इसमें ये काम करना है, मान लो इसको एक तिली ये है और एक तिली ये है, यानी एक टी बनाने में कितने तिली लगेगी, कमेंट करके बताते रहो फटाफट। एक अगर टी बनाना है तो दो तिलियों की ज़रूरत होगी ना, दो की ज़रूरत होगी। तो इसी तरह से साथियों अगर आ, मैं आपको बोलूं कि चलो दो बार टी बनाओ, ये लो दो बार, तो कितने तिलियों की ज़रूरत होगी बताओ यार। दो बार बनाओगे, एक दो तीन चार, मतलब चार होगी ना। अगर तीन बार टी बनाना हुआ तो तो छह तिलियों की ज़रूरत होगी। लेकिन इस तरह सा ये आगे बढ़ता जा रहा है, कोई इसका सिस्टम नहीं है। इसके लिए कह रहा था एक नियम लिखिए, तो इसमें हम नियम लिख सकते हैं।
वो क्या लिख सकते हैं? देखो एक तिली के लिए दो, सॉरी एक टी बनाने के लिए दो तिलियों की जरूरत हो रही है ना, तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे, यहाँ पर ऐसे आप लिखोगे, आ, एक, देखो लाइन में बता रहा हूँ कैसे लिखना है। इसे आप लिख सकते हो आवश्यक तिलियों की संख्या बराबर, क्या लिख सकते हो, आवश्यक तिलियों की संख्या बराबर, तिलियों की संख्या बराबर टू एन। आप कहोगे एन कहाँ से आ गया, ये फार्मूला बन गया। और मैंने टू कहाँ से लिखा, टू क्यों लिखा मैंने, टू इसलिए लिखा क्योंकि एक टी को बनाने में, यानी ये वाला टी, दो तिली लग रही ना, तो इसलिए फार्मूले में क्या आ जाएगा टू। और दो तिली को बनाने में चार तिली, यानी दो टी को बनाने में चार तिली लग रही है, तो इस सूत्र में अगर हम निकालेंगे तो दो के लिए जो है वो चार आ जाएगा। देखो कैसे, अगर एक तिल्ली के लिए निकालना है, मतलब यार बार बार तिल्ली और डाला है, एक टी के लिए, तो यन का मान क्या रखोगे, दो। इधर देखो क्या रखोगे, दो नहीं, जितने के लिए निकालोगे यार उतना रखोगे। अगर एक के लिए निकालोगे तो यन का मान एक रखोगे, तो बराबर दो, यानी कि एक टी को बनाने में दो तिली लगेगी। अगर दो के लिए निकालना है तो टू एन बराबर क्या करोगे, टू इंटू टू बराबर चार, यानी कि दो टी बनाने में चार तिली की जरूरत होगी। इसी तरह से आप निकाल लोगे। देखो ये फार्मूला सक्सेस है। अगर तीन के लिए निकालना है तो एन का मान तीन रखो, छः आ गया। यही काम करना था, समझ गए। तो ये हो गया इसका फार्मूला, आवश्यक तिलियों की संख्या बराबर टू एन। तो यहाँ पे आप निकाल लो, बस हो गया। कह रहा था कि इसका नियम लिखिए, बनाने के लिए आवश्यक तिलियों की संख्या के लिए नियम लिखिए, नियम लिखने के लिए एक चर का प्रयोग करिए, बस यही उत्तर है, यही लिखना था नियम, बस बाकी कुछ नहीं, इतना ही लिखना था। तो दूसरे में भी नियम लिखने को कह रहा है। देखो दूसरे में क्या है, जेड है, लास्ट वाला है ये लेटर। तो जेड को बनाने में कितनी तिली लगेगी सोचो। देखो यार यहाँ पर हम ढेर सारी तिल्ली लेके तो खड़े नहीं हो पाएंगे, लेकिन आपको दिखा दे रहे हैं। जेड वर्ड जो बना है ये लेटर, देखो एक तिल्ली ऐसे लगी है ना, एक ऐसे लगेगी, दो हो गई, और एक नीचे पे लगेगी तीन, यानी कि जेड को बनाने में तीन तिल्ली लगेगी एक जेड को बनाने में ना। तो दो जेड बनाओगे तब कितनी तिल्ली लगेगी, देखो दो बनाओगे तो तीन तीन छः लग जाएगी, तीन बनाओगे तो कितनी लगेगी, नौ लगेगी। तो इसके लिए आवश्यक तिलियों की संख्या क्या हो जाएगी, इसके लिए लिखोगे आवश्यक तिलियों की संख्या बराबर तीन एन, ये सूत्र हो गया। कुछ लोगों के दिमाग में आ रहा होगा एन क्यों लगा रहे हैं, कोई भी वेरिएबल लिख लो। चलो मैंने एन लिखा था, अब मैं एन नहीं लिखूंगा, चलो अब मैंने चलो यहाँ पर सी लिख दिया, खुश हो ना आप, सी लिख लो, मत लिखो एन। यानी कहने का मतलब ए से लेकर के जेड के बीच का कोई भी लेटर आप लिख लो, कुछ भी लिख लो, सब लिख सकते हो। चाहे ए लिख दो, बी लिख दो, सी लिख दो, एन लिख दो, एम लिख दो, जेड लिख दो, वाई लिख दो, टी लिख दो, कुछ भी लिख दो। हाँ, लेकिन यहाँ पर जो लेटर हैं अगर इनको ना लिखोगे ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इनको भी लिख दोगे तो कंफ्यूज हो जाएगा, ठीक ना। बस तो ये इसके लिए भी सूत्र हो गया। इस तरह से आपका मित्रों इसमें और भी जो क्वेश्चन है उनमें आप कर लोगे। जैसा कि मैं आपको बता दूं, आप देख रहे हैं कक्षा छः की NCERT math exercise 11.1 है। तो हम क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आगे बढ़ते हैं। इसमें इसमें अगले में साथियों बनाया गया है यू, यू बनाया गया है। यू में क्या होगा सोचो, यू को बनाने के लिए कितनी तिली लगेगी यार? यू जो है ऐसे बनता है, अगला वाला देखो यू ऐसे बनेगा ना, तो अब तिल्ली तो ऐसे मुड़ेगी नहीं कि मोड़ लोगे, लेकिन हाँ इसके जैसे कुछ सिमिलर आप ऐसे ऐसे और ऐसे बना सकते हो, यानी तीन तिल्ली लगेगी। तो इसमें का नियम क्या होगा, आवश्यक तिल्लियों की संख्या बराबर तीन एन, समझ गए ना। तो इस तरह से कर लेना। सी वाला, डी वाले में वी बनाना है और वी के लिए केवल दो तिल्ली लगेगी, तो क्या होगा, टू एन होगा इसका सूत्र। इस तरह से जितने भी तिल्लियों की ज़रूरत होगी उन्हें आप कर लेना, ठीक ना। तो ये हो गए सब। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगर आप बुक नहीं लिए हो तो क्वेश्चन को ध्यान से सुनना और लिख लेना। अगर बुक लिए हो तो बहुत अच्छे हो आप, ठीक ना। तो वैसे आप कोशिश किया करिए कि किताब लेके बैठा करिए, बहुत मज़ा आएगा अगर किताब लेके बैठोगे तो। और जो छात्र अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो कर लें, जिससे कि उन्हें अगली क्लास भी मिले और रेगुलर पढ़ पाएँ घर बैठे कहीं से भी। साथियों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आपकी लाइव क्लास जो बंद है ये 27 के बाद चलने लगेगी रेगुलर। अभी आपको ऐसे वीडियो क्लास मिलती रहेंगी, 27 के बाद आपकी फिर से लाइव चलने लगेंगी, ठीक ना। तो बिल्कुल टेंशन मत लेना। क्वेश्चन नंबर सेकेंड सुनो, कह रहा कि हम अक्षर एल सी एफ के प्रतिरूपों के लिए नियम को पहले से ही जानते हैं।
पूरा नहीं होगा। और ऐसा नहीं कि नहीं पूरा होता है, अगर आप स्टार्ट करोगे ना तो पूरा होता है।
बंद करिए। प्रतिरूप मतलब क्या होता है? प्रतिरूप मतलब होता है पैटर्न, ठीक ना। पैटर्न समझ रहे हैं?
अनुराग कुमार की zero level की हर कक्षा तरह
देखो पैटर्न मतलब मैं बता रहा हूँ आपको, ध्यान देना।
आप
ऊपर प्रश्न एक में दिए हुए कुछ अक्षरों के लिए वही नियम प्राप्त होता है जो यल द्वारा प्राप्त हुआ है। अक्षर कौन-कौन से हैं और ऐसा क्यों होता है? देखो यल के लिए जो नियम प्राप्त होता है, यल में चूंकि दो तिली लगती है तो यल का नियम होगा टू एन। इस तरह से और किसके किसके लिए प्राप्त होता है ये नियम? देखो टी के लिए भी यही नियम प्राप्त होगा, वी के लिए भी यही नियम प्राप्त होगा, और हाँ ऊपर जितने दिए गए उनमें से केवल यही दो हैं जिनके लिए यल की तरह सेम नियम प्राप्त होगा। तो कह रहा है कि कौन-कौन से अक्षर हैं तो लिख दिया, और ऐसा क्यों होता है? कह रहा फिर ऐसा क्यों होता है कि दोनों में एक समान नियम प्राप्त होते हैं? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इन सभी अक्षरों को बनाने के लिए एक समान यानी कि दो दो तिलियों की जरूरत होगी और इसी कारण से ऐसा होता है। बस बाकी अपने अकॉर्डिंग आप लिख सकते हो, थोड़ा बहुत चेंजिंग कर सकते हो। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर आपका सेकेंड। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है, किसी परेड में कैडेट मार्च कर रहे हैं। आपने देखा होगा जहाँ आर्मी पुलिस वगैरह की, ऐसे देख लो पुलिस लाइन जहाँ होती है वहाँ होता है ना मार्च करते हैं, या फिर 15 अगस्त 26 जनवरी आता है तो हमारे देश के सैनिक और सिपाही जो है मार्च करते हैं, आप देखे होंगे, है ना, सुना होगा आपने न्यूज़ वगैरह में, टीवी वगैरह में देखा होगा, सैल्यूट करते हैं वही। तो कह रहा है कि किसी परेड में कैडेट मार्च कर रहे हैं, एक पंक्ति में 5 कैडेट हैं। कितने हैं? 5 हैं। यदि पंक्तियों की संख्या ज्ञात हो तो कैडेटों की संख्या ज्ञात करने के लिए क्या नियम है? बड़ा अजीब सा सवाल है यार। कह रहा कि एक परेड में कुछ कैडेट मार्च कर रहे हैं और उसमें से एक बात और कहा है, एक पंक्ति में 5 कैडेट हैं। मतलब आप देखे हो कि जब मार्च होता है, सिपाही लोग मार्च करते हैं, लाइन में चलते हैं ऐसे ऐसे, देखे हो ना, मतलब जैसे भी लाइन में रहते हैं ना। तो कह रहा कि एक में कितने हैं? 5 हैं, एक में 5 हैं। पूछा क्या है, एक पंक्ति मतलब लाइन में, एक लाइन में 5 हैं। यदि पंक्तियों की संख्या ज्ञात हो तो कैडेटों की संख्या के लिए क्या नियम बनेगा? मतलब मान लो कि ज्ञात है कि 5, ये तो एक लाइन में है, मान लो 7 लाइन है, तो इसके लिए क्या नियम बनेगा, ये पूछा है। देखो सिंपल सी बात है, अगर 2 लाइनें होंगी तो 10 हो जाएंगी, 3 होंगी तो 15 हो जाएंगी। तो इस तरह से नियम क्या होगा, इस तरह से नियम ये होगा, क्या लिखोगे? अ, पूछा क्या है, कैडेटों की संख्या प्राप्त करने के लिए नियम, अब लिखोगे कैडेटों की संख्या प्राप्त करने के लिए नियम बराबर, कैडेटों की संख्या प्राप्त करने के लिए नियम बराबर फाइव एन। क्या लिखोगे? Five N. एन का है लिखा हमने, जैसे अभी आपने देखा था शुरू में मैंने बताया था ना, तो प्राप्त नियम बराबर क्या होगा? Five N. अगर पंक्ति की संख्या एक होगी तो क्या होगा? कैडेटों की संख्या पाँच होगी। अगर पंक्ति की संख्या दो होगी तो कैडेटों की संख्या दस होगी। अगर पंक्ति की संख्या तीन होगी तो एन का मान पंक्ति की संख्या पर डिपेंड करेगा, मतलब बदलता रहेगा। यही मैंने शुरू में बताया था कि जो वेरिएबल होते हैं उनके मान हमेशा चेंज होते रहते हैं, एक जैसे नहीं रहते हैं। तो इसको आप कर लोगे, एक ही आ, समझ के लिए है ये, फटाफट कर लेना इसको। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आगे बढ़ते हैं। ध्यान से देखिए और पूरा क्लास को देखना, मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर वीडियो छोड़ के जाओगे बीच में तो समझ में ना आएगा, और हर एक पार्ट को देखना सीरियल से, तब मज़ा ज़्यादा आएगा। ऊपर नंबर दिया गया है, अगर आपको कोई पार्ट नहीं मिल रहा है, क्लास पूरा करना है, ज्वाइन करना है, तो आप निसंकोच संपर्क करें और घर बैठे देखें। PVR study का ऐप डाउनलोड करें अभी तुरंत और पढ़ते रहें। अगला क्वेश्चन कह रहा कि एक पेटी में पचास आम हैं, अगर पेटियों की संख्या के पदों में आमों की कुल संख्या को किस प्रकार लिखेंगे? हम्म, बड़ा अजीब सा है। एक पेटी में पचास आम हैं, कितने हैं? पचास आम हैं। पूछ रहा है कि आप पेटियों की संख्या के पदों में आमों की कुल संख्या को किस प्रकार लिखेंगे। पेटियों की संख्या के लिए बी का प्रयोग कीजिए कहा है। हाँ, तो एक पेटी में पचास आम हैं, पेटियों की संख्या के पदों में आमों की संख्या को किस प्रकार लिखेंगे? पेटियों की संख्या के पदों में, मतलब कि एक प्रकार से ये कहा जाए एक पेटी में पचास आम हैं, तो क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा फिरा के पूछा जा रहा है ना, ध्यान देना। अब चलो लिखो, पेटियों की संख्या बराबर लिखो, माना पेटियों की संख्या बराबर बी, चूंकि बी कहा है लिखने को ना उसने बुक में, है ना, तो उसके आगे क्या लिखोगे? इसके आगे पूछा है पेटियों की संख्या के पदों में आमों की संख्या को लिखना है, तो आगे लिखो प्रत्येक पेटी में, प्रत्येक पेटी में आमों की संख्या, आमों की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, पचास। प्रत्येक पेटी में पचास आम है। फिर नीचे लिखो इसलिए कुल आमों की संख्या बराबर, कुल आमों की संख्या बराबर पचास और बी। देखो आवाज़ को सुन के लिखो पचास और बी। ये हो गया इसका आंसर। इसे आप इंग्लिश में भी लिख सकते हो। इंग्लिश में कैसे लिखोगे, इंग्लिश में ऐसे लिखोगे number of boxes equal B, English में और आसान रहेगा, number of boxes equal B. उसके बाद, उसके बाद फिर क्या करना है, number of mango in each box, number of mango in each box मतलब प्रत्येक बॉक्स में आमों की संख्या। उसके नीचे लिखोगे therefore total number of, therefore total number of mangoes equal fifty B. हो गया आपका ये भी क्वेश्चन क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान देना। अ, अगला बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है साथियों, अ, बस आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। देखो इसी तरह से है कुछ सेम टू सेम ना। तो अगला कह रहा है कि एक पेटी में, ये तो हो गया, अ, शिक्षक प्रत्येक विद्यार्थी को पांच पेंसिल देता है। ध्यान से सुनो, शिक्षक प्रत्येक विद्यार्थी को पांच पेंसिल देता है। विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात होने पर क्या आप कुल वांछित पेंसिलों की संख्या बता सकते हैं? विद्यार्थियों की संख्या के लिए यस का प्रयोग कीजिए। एक शिक्षक है जो प्रत्येक विद्यार्थी को पांच पेंसिल दे रहा है। अब भाई किसी खुशी में दे रहा है, ये तो नहीं लिखा है, लेकिन दे रहा है। और ये इस जमाने के शिक्षक नहीं, पहले जमाने के। चलो सुनो फिर से, एक शिक्षक प्रत्येक विद्यार्थी को पांच पेंसिल दे रहा है। विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात होने पर क्या आप वांछित पेंसिलों की संख्या बता सकते हैं? मतलब प्रत्येक को पांच दे रहा है, अगर विद्यार्थी की संख्या पता है तो आप पेंसिल की संख्या कैसे निकालेंगे? क्वेश्चन अगर नहीं है आपके पास तो मैंने बोला दो बार, आप लिख लो, ठीक ना। चलो लिखो। आ, कहा है कि विद्यार्थियों की संख्या को यस मानना, तो आप लिख लो विद्यार्थियों की संख्या बराबर यस, ठीक हो गया। उसके बाद आगे कह रहा कि प्रत्येक को पांच पेंसिल दे रहा है, तो आगे लिखो number of pencil to each student, number of pencil to each student मतलब प्रत्येक विद्यार्थी के लिए पेंसिल की संख्या बराबर कितनी, पाँच। देखो ये यस है, ये फाइव है, अंतर है दोनों में, नहीं तो मैं ज़्यादा अंतर कर देता हूँ ये लो, ठीक। अब आगे क्या लिखोगे, कह रहा था वांछित पेंसिल की संख्या लिखो, therefore total number of pencil needed are, therefore total number of pencil, इसलिए कुल आवश्यक पेंसिल की संख्या बराबर पाँच और यस।
हो गया, बन गया फार्मूला। देखो अब यहाँ पर ये नहीं पता था कितने विद्यार्थी हैं ना, मान लो कि अगर पाँच विद्यार्थी थे तो कितनी पेंसिल लगेगी, यस का मान पाँच रखोगे तो पच्चीस पेंसिल लगेगी। अगर आठ थे तो यस का मान आठ रखोगे तो चालीस पेंसिल लगेगी। और ये यन का मान ना भी रखो, अगर वैसे भी जोड़ लो तब भी उतना आएगा, इसका मतलब ये सही है। कर लोगे ना इस तरह से? हाँ बिल्कुल कर लोगे, बहुत मज़ेदार है, बस ट्राई करना। चलो आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना। करा कि एक चिड़िया एक मिनट में एक किलोमीटर उड़ती है। एक चिड़िया एक मिनट में एक किलोमीटर उड़ती है, कहने का मतलब साठ वाली स्पीड में जा रही हो, साठ किलोमीटर प्रति घंटे। तो क्या आप चिड़िया द्वारा तय की गई दूरी को मिनटों में बता सकते हो? उड़ने के समय के पदों में व्यक्त कर सकते हैं, उसके उड़ने के समय के पदों में व्यक्त कर सकते हैं। मिनटों में उड़ने के लिए समय के लिए टी का प्रयोग कीजिए। एक बार फिर से सुनो, क्वेश्चन लिख लो, नहीं लिखा तो फिर से। एक चिड़िया एक मिनट में एक किलोमीटर उड़ती है। एक चिड़िया एक मिनट में एक किलोमीटर उड़ती है। क्या आप चिड़िया द्वारा तय की गई दूरी को, क्या आप चिड़िया द्वारा तय की गई दूरी को ब्रैकेट में मिनटों में लिख लेना, उसके उड़ने के समय के पदों में व्यक्त कर सकते हो? जो चिड़िया दौड़ उड़ रही है उसको उड़ने के समय के पद में व्यक्त करो। तो चलो लिखो, time taken, time taken by bird, मतलब चिड़िया द्वारा लिया गया समय बराबर कितना समय ले रही हो, बोल रहा है कि टी मानना पहले, है ना, तो time taken by bird equal T. उसके बाद आगे क्या कह रहा है, उसकी स्पीड क्या है, नीचे लिखो स्पीड ऑफ बर्ड या चिड़िया के उड़ने की चाल। आ, क्या बोला था, एक मीटर एक किलोमीटर पर मिनट ना, ऐसे कुछ कहा था। आ, देख लेते हैं क्या कहा था। आ, कह रहा था हाँ एक मिनट में एक किलोमीटर उड़ती है। वाह भाई बहुत तेज जा रही है। लिखो वन किलोमीटर पर मिनट, ये उसकी स्पीड है। आगे क्या कह रहा है, तो उसके उड़ने की स्पीड के पदों में मतलब व्यक्त कीजिए। तो नीचे लिखो therefore distance covered by the bird, भाई जितना समय लगेगा और उसकी जो चाल होगी। तो आगे लिखो क्या हो जाएगा, स्पीड इंटू टाइम। स्पीड कितना है एक, और टाइम कितना लग रहा है टी, तो क्या हो जाएगा टी किलोमीटर।
स्पीड इंटू टाइम, लिख लो इसको, चाल गुणे समय। तो चाल कितनी है, एक, और समय कितना ले रहा है, टी। एक क्या है, मिनट, ठीक ना, मिनट के पद में ही उत्तर भी लाना है। तो इसका फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, टी, यानी कि वो उसके उड़ने के पदों में व्यक्त हो गया, जैसे उसने कहा था, क्वेश्चन में कहा था आ, कि उसके उड़ने के समय के पदों में व्यक्त करना है, तो उड़ने के समय के पदों में व्यक्त हो गया, ठीक ना। इसके बाद सेवन वाला क्वेश्चन आप लोग खुद से कर लेना और बताना, अगर नहीं समझ में आएगा तो बिल्कुल निसंकोच बताना। तो साथियों इस तरह से आपका ये एक्सरसाइज लगभग शायद ख़त्म हो गया है। इसमें हम देखते हैं अगर और भी क्वेश्चन होंगे तो करवा दिए जाएंगे, और आप लोग कमेंट करना अगर और भी क्वेश्चन छूट रहे हैं तो आ, मैं उसको देख लेता हूँ क्या है और भी क्वेश्चन। हम्म, ठीक ना। अभी आठवां भी है, नौ दस और भी है, चलो ठीक है देख लेते हैं उसको भी। ध्यान देना अभी कुछ बच रहे हैं यार, जाना मत। देखो अगला आठवां क्वेश्चन हम बताएंगे, सातवां आप लोग कर लेना। आठवां ध्यान से सुनो और लिखना, देखो समझने की कोशिश करो, आपको इंग्लिश भी आने लगेगी, ठीक ना। और जिनको इंग्लिश में देखना था उनके लिए तो बहुत अच्छा होगा। सुनो, Leela is Radha's younger sister. Younger मतलब होता है जवान नहीं, छोटा। तो राधा जो है वो क्या है, कह रहा है लीला की बड़ी बहन है, या फिर ऐसे कहो लीला राधा की छोटी बहन है। Leela is four year younger than Radha. Leela is four year younger than Radha, मतलब लीला राधा से चार वर्ष क्या है, छोटी है। आगे पूछा है can you write Leela's, Leela's मतलब जानते हो का, लीला का, ठीक। Leela's age in terms of Radha's age, take Radha's age to be X year, मतलब राधा की ईयर को डिनोट करने के लिए यक्स आप मान सकते हो। तो बहुत आसान है यार, देखो सिंपल सी बात है। अच्छा मुझे एक बात बताओ, इसको छोड़ दो, क्वेश्चन बाद में जाए, पहले जो पूछ रहे हैं उसको बताओ। चलो मान लो कि मोहन जो है वो अपने पिता से 25 साल छोटा है, ठीक, 25 साल छोटा है, पुराने ज़माने का है। तो अगर मोहन के पिता की आयु बावन वर्ष है तो फिर मोहन के पिता की आयु अगर बावन वर्ष है तो आप कैसे लिखोगे पिता की उम्र के रूप में रोहन की आयु, कैसे लिखोगे बताओ कैसे? कहने का मतलब ये 25 वर्ष छोटा है, कितना छोटा है, 25 वर्ष छोटा है, किससे?
अपने पिता से। तो इसको डिनोट कैसे करोगे? इससे 25 वर्ष छोटा है, इसका मतलब 25 वर्ष कम है आयु ना, किससे? पिता से 25 वर्ष कम है। तो कम का मतलब क्या? कम का मतलब बावन से 25 घटाओगे ना, यही तो होगा, कुछ और होगा। कहने का मतलब अगर उसमें से 25 घटाओगे तभी तो उसकी आयु कम होगी उतनी। तो बस यही तो करना था कि कुछ और करना था। यहाँ से अब आप समझ गए होगे, है ना। तो नीचे लिखो राधाज एज बराबर राधा की उम्र बराबर यक्स वर्ष। ऐसे हिंदी में लिख लो भाई, इंग्लिश में लिखना राधाज एज। राधाज का मतलब ऐसे राधा, फिर ऊपर कामा यस, मतलब हो गया राधा का, ठीक। मोहन, उसके ऊपर कामा लगाओगे, यफ लगाओगे, इसे अपॉस्ट्रॉफी ऐसे कुछ बोलते हैं इंग्लिश में, इसका मतलब होता है का। अगर राधा एज लिख दोगे तो राधा का उम्र नहीं आएगा बीच में का, राधा उम्र, दोनों का मतलब अलग अलग हो जाएगा। लेकिन अगर राधा लिख के कामा लगा के यफ लिखोगे, इसका मतलब ढेर सारे राधे नहीं। जैसे होता है ना मैंगो, मैंगोज, बुक, बुक्स, तो बुक का मतलब होता है किताब, बुक्स मतलब ढेर सारी किताबें, तो यहाँ पर उसका ये मतलब नहीं हुआ। देखो इसमें अंतर होता है, अगर बुक लिख के यस लिखोगे ऐसे एक में मिला के तो मतलब हो गया किताबें, लेकिन अगर बुक लिख करके आपने ऊपर कामा लगा के तब यस लिखा, इसका मतलब हो गया किताब का। समझ गए ना? थोड़ा थोड़ा इंग्लिश भी सीखते जाओ। वैसे हमारी कोशिश होगी आपको जीरो लेवल इंग्लिश भी मिलेगी, आ, लेकिन अभी पहले मैथ तो ख़त्म हो जाए किसी तरह ना, ठीक। तो लिखा राधाज एज बराबर एक्स वर्ष, यानी कि राधा की उम्र बराबर एक्स साल। कमेंट करके बताना अगर आप लोग जीरो लेवल इंग्लिश चाहते हो तो जल्दी से, और क्लास को लाइक करना तुरंत। चलो आगे देखें तो अब क्या होगा, नीचे लिखो देयरफॉर लीलाज एज, इसलिए लीला की आयु बराबर, इसलिए लीला की आयु बराबर क्या होगी, इससे चार साल छोटी है तो यक्स माइनस चार वर्ष, बस हो गया। अभी आगे चलोगे ना तो बहुत कुछ मिलेगा ऐसे। तो ये था साथियों आपका आठवां क्वेश्चन जो कि आप देख चुके हो। आ, उसके सॉरी सातवां क्वेश्चन था, सातवां था कि आठवां था यार, ये आठवां था ना, जो भी था चलो ठीक है आठवां था। आगे का कह रहा है, इसमें से आप लोग नौ वाला कर लेना, खुद से नहीं आएगा तो बताना, चूँकि हर एक क्वेश्चन समझाना अच्छा नहीं है, फिर आप लोग बड़ा लेजी हो जाओगे, थोड़ा थोड़ा गधा हो जाओगे, तो इसलिए सब क्वेश्चन बताना ठीक नहीं। चलो सुनो अगला, अगला कह रहा है कि oranges are to be transferred from larger boxes into smaller boxes. Oranges मतलब होता है संतरे, संतरों को बड़े बॉक्स से छोटे बॉक्स में भेजा गया या फिर उनको पलटा गया। हम्म When a large box is completed the oranges from it fill two smaller boxes and still ten oranges remain outside. देखो इंग्लिश आए ना आए मतलब समझना, कहने का ये मतलब है कि संतरों को एक बड़े बॉक्स से एक छोटे बॉक्स यानी कि टोकरी में पलटा गया, और जब एक बड़े बॉक्स को खाली किया गया तो दो छोटी टोकरी भर गई, लेकिन दस संतरे बाहर बच गए। हाँ, जब एक बड़े बॉक्स को खाली किया गया छोटे बॉक्स में तो दो छोटे बॉक्स भर गए, लेकिन एक दस संतरे शेष बच गए। If the number of orange in a small box are taken to be X, what is the number of orange in the large box. कह रहा है कि यदि छोटे बॉक्स में यक्स संतरे आए, यदि छोटे बॉक्स में यक्स संतरे अमा गए, माना कह रहा है कि मान लीजिए छोटके वाले बॉक्स में यक्स संतरे भर गए हैं, तो ये बताओ फिर बड़के बॉक्स में कुल कितने संतरे थे, बड़के बॉक्स में कुल कितने संतरे थे। देखो बहुत आसान है, बड़के बॉक्स में कुल कितने संतरे थे सोचो, अगर गेस करो कि संतरे ना बचे होते, गेस करो अगर संतरे ना बचे होते, कुछ भी ना बचे होते, यानी एक बड़ा सा बक्सा खाली किया गया, दो छोटा वाले को भरा गया, आ, तो इसमें सब दोनों खाली हो जाता, ये भर जाता, कुछ भी ना बचता। तो अगर इसमें यक्स संतरे आए हैं, इसमें भी यक्स आए हैं, तो इसका मतलब बड़े वाले में टू यक्स संतरे थे, यही तो मतलब होता ना भाई। मान लो ये बड़का वाला बॉक्स है, इसमें से इसमें दोनों में खाली किया गया था, और अगर कह रहा कि इसमें यक्स संतरे भर गए हैं, इसमें भी यक्स ही आए होंगे, तो बड़के वाले में कुल कितने रहे होंगे, दो यक्स रहे होंगे। लेकिन संकोच करने वाली बात नहीं, सोचने वाली बात है कि दस संतरे बच जा रहे हैं, तो यार बच जा रहे हैं इसका मतलब कितने होंगे, टू एक्स प्लस टेन, क्योंकि दस शेष हो जा रहे हैं ना। तो ये हो गया आपका आंसर, समझ गए? तो नोट कर लो फटाफट, अगर कोई क्वेश्चन है तो निसंकोच बताओ जल्दी से, ठीक ना, आ रहा समझ में? तो ये हो गया आपका कौन सा नंबर, टेन वाला हो गया, ठीक है, ओके, बहुत अच्छे, वेरी गुड, आगे चलते रहो। तो साथियों आज के लिए बस इतना ही। आपका ये एक्सरसाइज 11.0 जो है ये ख़त्म हो चुका है, 11.1, ठीक ना, ये ख़त्म हो गया। अगली एक्सरसाइज में हम अगले दिन पढ़ेंगे। और आप याद रखना समय, इस समय जो प्रेजेंट टाइम में ये समय चल रहा है वो सुबह सात बजे से चल रहा है, ठीक है, और शाम को भी पाँच बजे से आपकी क्लास होती है। अगर नहीं हो रही इस समय तो सत्ताईस के बाद यानी अट्ठाईस उनतीस मार्च से फिर से रेगुलर चलने लगेंगी। और अगर आप पूरा कंप्लीट कोर्स चाहते हैं घर बैठे एक अच्छी क्वालिटी में, हो सकता है यूट्यूब पे आपको सारे पार्ट ना मिले, कुछ पार्ट गायब हो जाए, कुछ क्लास ना मिले, तो उसके लिए आप PVR study का ऐप डाउनलोड करिए प्ले स्टोर से। व्हाट्सअप नंबर आपकी इंक्वायरी के लिए, कॉल पे आप इंक्वायरी कर सकते हैं। PVR study app में आपको पूरा कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा, इकट्ठा मिल जाएगा। अगर कोई वहाँ पर इशू आती है तो आप निसंकोच हमसे संपर्क करें, ठीक ना। तो साथियों घर बैठे आप सीख सकते हैं मैथ PVR study के साथ, बिल्कुल जीरो से, कोई टेंशन नहीं है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद। चलते चलते निवेदन होगा, इस क्लास को शेयर करके जाइएगा, अपने कम से कम दो तीन मित्रों में जरूर शेयर कर देना, ठीक ना। शेयर करोगे तो बहुत अच्छा होगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं शेयर जरूर करेंगे आप लोग।
और लाइक नहीं किया तो तुरंत कर देंगे और सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करेंगे, जिससे कि आप हमारे हर एक क्लास को देख सकें। शुक्रिया।